दोस्तों एक बार एक नौजवान लड़के ने सुकरात से पूछा कि सफलता का रहसे क्या है। सुकरात ने उस लड़के से कहा कि तुम खल मुझे नदी के किनारे मिलो। वो मिले। फिर सुकरात ने नौजवान से उसके साथ नदी की तरफ भढ़ने को कहा। और जब आगे भढ़ते भढ़ते पानी गले तक पहुँच गया तो तबी सुकरात ने उस लड़के का सर पकड़कर पानी में डुबो दिया लड़का बाहर निकलने के लिए संगर्ष करने लगा लेकिन सुकरात ताकतवर थे और उसे तब तक डुबोए रखा जब तक कि वो नीला नहीं पड़ने लगा फिर सुकरात ने उसका सर पानी से बाहर निकल दिया और बाहर निकालते ही जो चीज उस लड़के ने सब से पहले की वो थी हाफते हाफते तैजी से सांस लेना सुकरात ने पूछा जब तुम वहां थे तो तुम सबसे जादा क्या चाहते थे रड़के ने उतर दिया सांस लेना सुकरात ने कहा यही सफलता का रहसे है जब तुम सफलता को उतनी ही बुरी तरीके से चाहोगे जितना की तुम सांस लेना चाहते थे तो वो तुम्हें अवश्य मिल जाएगी इसके अलावा कोई और रहसे नहीं है दोस्तों, जब आप सिर्फ और सिर्फ एक चीज चाते हैं तो more often than not, वो चीज आपको मिल ही जाती है जैसे छोटे बच्चों को देख लीजी वो ना तो past में जीते हैं और ना ही future में वो हमेशा present में जीते हैं और जब उन्हें खेनने के लिए कोई खिलोना चाहिए होता है या खाने के लिए कोई टौफी चाहिए होती है तो उनका पूरा ध्यान, उनकी पूरी शक्ती बस उसी एक चीज़ को पाने में लग जाती है and as a result वो उस चीज़ को पा लेते हैं इससे सफलता पाने के लिए focus बहुत जरूरी है दोस्तों सफलता को पाने की जो चाहत है उसमें intensity होना बेहत जरूरी है दोस्तों और जब आप वो focus और वो intensity पा लेते हैं तो सफलता आपको मिल ही जाती है धन्यवाद